दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना, अच्छे से देखना आप। फिर इसके बाद में जो क्रम सिस्टम या सीरीज़ के जो क्वेश्चन आते हैं, जो क्रम आते हैं, उनके क्वेश्चन सिर्फ दो सेकंड में कर दोगे, लेकिन आपको वीडियो एंड तक देखना है दोस्तों। तो जय हिंद दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। मैं विराट चौधरी और स्वागत है आपका foji maths academy में। तो अब देखिए दोस्तों कि किस प्रकार से सीरीज़ वाले क्वेश्चन होते हैं। आज हम reasoning का जो अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है NUMBER SYSTEM. NUMBER SYSTEM भी बोलते हैं जिसको क्रम बोलते हैं या सीरीज़ भी बोलते हैं इसको। तो सीरीज़ किस नियम पे काम करती है या कैसे सीरीज़ काम करती है, जीरो से पढ़ेंगे, शुरू से जिनको कुछ नहीं आता पहली बार तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो स्पेशल रहेगा दोस्तों। तो जित-, जितने भी मेरे भाई हैं जो पहली बार वीडियो देख रहे हैं या पहली बार तैयारी कर रहे हैं एग्जाम के लिए, उनको मैं बता दूं कि हम शुरू से ईजी से स्टार्ट करेंगे और ईजी से हार्ड तक जाएंगे। तो आप सीरीज़ पढ़ो या कोई भी सिस्टम पढ़ो, उसका जो बेस सबसे पहले पढ़ना बहुत ज़रूरी है कि उसका बेस क्या है, जो किस वजह से उसमें बदलाव होते हैं या क्या नियम चलते हैं। तो दोस्तों बता दूं कि सीरीज़ दो प्रकार की होती है। एक होती है जिसमें बढ़ता क्रम है, जैसे एक दो तीन चार पाँच, ये बढ़ता क्रम। और एक होता है जिसमें घटता क्रम, जैसे दस नौ आठ छः। तो दोस्तों इनमें एक क्रम चलता है और हम उस क्रम को पढ़ेंगे कि वो क्रम किस प्रकार से चलता है और सीरीज़ में किस प्रकार की सीरीजें आती है, किस किस प्रकार से और भी मतलब इस प्रकार से बढ़ते हैं, उनके क्या क्या नियम होते हैं। तो सबसे पहले बता दूं दोस्तों, सबसे पहले बता दूं दोस्तों कि डिक्रीज यानी जिसमें कम होता है, तो कम होने के केवल दो ही तरीके हैं दोस्तों, इसमें ध्यान रखना। अगर आप कम होता हुआ चल रहा है, जैसे इस प्रकार से अगर कम होता हुआ चल रहा है, तो उसमें केवल सीरीज में दो ही रूल होते हैं या दो ही टाइप्स होते हैं। वो कौन से होते हैं? एक तो होता है माइनस, जैसे धीरे धीरे जैसे दस आठ छः चार दो, यानी इनमें क्या हो रहा है दोस्तों, माइनस हो रहा है, यानी प्रत्येक में से माइनस दो माइनस दो माइनस दो माइनस दो, तो ये एक क्रम चल रहा है। दूसरा जो इसका तरीका है वो होता है दोस्तों भाग, डिवाइडेशन। इसमें क्या होता है कि जब ज़्यादा डिवाइड होता है, जैसे ट्वेंटी सेवन या सीधा ऐसे कर ले, हंड्रेड से ले लीजिए, hundred fifty twenty five twelve point five, इसमें क्या हो रहा है दोस्तों, डिवाइड। याद रखना अगर धीरे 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 कम हो रहा है तो इसका मतलब माइनस हो रहा है, यानी अगर आप जो सीरीज़ देख रहे हो अगर उसमें धीरे धीरे कम हो रहा है तो इसका मतलब क्या हो रहा है दोस्तों, माइनस। और अचानक से कम हो रहा है तो इसका मतलब है डिवाइडेशन का कोई रूल वहाँ पर लगना है। तो ये दोनों फंडे आपको दिमाग में रखना है जहाँ पर कम वाली सीरीज हो। आगे बढ़ते हैं, इंक्रीज। इंक्रीज के यानी बढ़ने, या प्लस होने, एडिशन होने, कैसे बढ़ता जो क्रम होता है, जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, इनमें क्या हो रहा है दोस्तों, ये बढ़ता क्रम है। तो जो बढ़ने वाले क्रम है ये बहुत ही प्रकार है, बहुत टाइप्स है इनकी। तो इनकी हम जैसे हम सीरीज पढ़ेंगे आगे क्वेश्चन इसके लेंगे उनमें देखते जाएंगे। साथ ही बता दूं, जैसे नॉर्मल जो है, अगर इसमें क्या हो रहा है, अगर धीरे धीरे बढ़ रहा है तो उसमें क्या हो रहा है दोस्तों, प्लस हो रहा है। अगर धीरे धीरे बढ़ रहा है तो प्लस हो रहा है, चाहे वो दो प्लस हो, देखो दो प्लस है, या बीस बीस भी प्लस हो सकता है, दस दस भी प्लस हो, जैसे दस, बीस, तीस, चालीस। तो इसमें क्या धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है दोस्तों, अचानक से नहीं बढ़ रहा है, तो इसका मतलब कि प्लस हो रहा है। अब अगर थोड़ा सा गति से अगर बढ़ रहा है तो इसका मतलब मल्टीप्लाई, जैसे दो, चार, बारह, अड़तालीस। तो इसमें क्या हो रहा है दोस्तों, दो इंटू दो, चार इंटू तीन, बारह इंटू चार, यानी जो संख्या आ रही है इसको दो से गुना कर रहे हैं, इसको तीन से, इसको चार से, अब इसको कर देंगे पाँच से मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई वाला इस प्रकार से बढ़ता है, मतलब थोड़ा सा तेज़ गति से। अगर उससे भी तेज़ गति से अगर बढ़ रहा है तो वो होगा दोस्तों स्क्वायर, जिसको हम वर्ग बोलते हैं। जैसे दो या सॉरी चार, नौ, सोलह, पच्चीस, छत्तीस, तो अगर इस प्रकार से बढ़ रहा है तो ये क्या हो रहा है दोस्तों, स्क्वायर हो रहा है। यानी ये दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, छः का स्क्वायर। तो इसमें हमेशा स्क्वायर में जब बढ़ता है तो इस प्रकार से बढ़ता है, यानी उसमें एक स्क्वायर का क्रम चलता है और आप देख के उस क्वेश्चन को पहचान जाओगे। क्यूब वाला भी हो सकता है, जैसे आठ, सत्ताईस, ये बहुत तेज़ी से बढ़ता है। चौंसठ, ये बहुत तेज़ी कैसे बढ़ता है, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब, एक सौ पच्चीस, पाँच का क्यूब। तो इस प्रकार से भी एडिशन यानी बढ़ता है। ये हो गए बढ़ने के तरीके, चार मोस्ट है, और भी इसमें बहुत सारे टाइप्स है, वो आगे हम क्वेश्चन में देखते रहेंगे। तो ये इसका बेस है दोस्तों। अब चलते हैं हम क्वेश्चन की तरफ। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है और ध्यान रखना हम धीरे धीरे जिनको आता है वो वो भी देख ले एक बार, और जिनको पहली बार वो क्वेश्चन ऐसे प्रकार के देख रहे हैं वो ज़रूर ध्यान से देख लें। हम जीरो से यानी टिप इजी से टिपिकल की तरफ चलेंगे दोस्तों। तो दोस्तों देखो इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं इसमें क्या हो रहा है, एक तीन पाँच सात, वन थ्री फाइव सेवन, अगला पद कौन सा आएगा। इसमें हो क्या रहा है, कई बार गलती क्या कर देते हैं यहाँ पर दोस्तों कि इसमें जब ऑप्शन जो दिया हुआ रहेगा उस पर डिपेंड करेगा। जैसे मान लो option A nine, option B eleven, option C twelve है, ऑप्शन डी टेन। अब इसमें क्या है कि दोस्तों ये देखो, इसमें दो चीज़ें चल रही है, ये विषम का क्रम भी चल रहा है। देखो एक तीन पाँच सात, अगला पद कौन सा आएगा? तो अगर विषम का क्रम चल रहा है तो इसमें क्या आएगा? नौ आएगा, कि ये विषम क्रम से चल रहा है दोस्तों। लेकिन अभाज्य संख्या का चल रहा है, लेकिन अभाज्य संख्या का चल रहा है तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है दोस्तों? सबसे छोटी अभाज्य संख्या एक नहीं होती है दोस्तों। यहाँ पर कुछ लोग क्या करेंगे, दिमाग लगाएंगे और ग्यारह को यस करेंगे। क्यों करेंगे? कि उनको लगेगा कि ये अभाज्य संख्या यानी जो किसी से भाज्य नहीं है उन संख्याओं से ये संख्या चल रही है। जैसे एक भी भाज्य नहीं है, तीन भी नहीं है, पाँच भी नहीं है, सात भी नहीं है, लेकिन एक नंबर अभाज्य संख्या नहीं है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है दोस्तों? सबसे छोटी अभाज्य संख्या, सबसे छोटी अभाज्य संख्या दोस्तों दो नंबर, यानी दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या है। तो इसलिए यहाँ पर अभाज्य संख्या वाला अगर कोई करेगा तो वो होगा गलत। इसमें क्या चल रहा है? विषम वाला चल रहा है, एक तीन पाँच सात, अगला नौ। तो ये इसके इजी क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। तो इजी क्वेश्चन को इस प्रकार करना है। अब अगला क्वेश्चन, तो ये अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। इसमें क्या किया हुआ दोस्तों, एक चार सात दस, यानी अगला कौन सा आएगा दोस्तों। इस प्रकार के जो क्रम वाले क्वेश्चन आते हैं ये इजी मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप सीख जाओ। आगे टिपिकल आते हैं, एग्जाम में इस लेवल का क्वेश्चन नहीं आता, थोड़ा सा टिपिकल आता है, वो आपको आगे देखने को मिलेगा। इसमें क्या हो रखा है देखो आप, तीन प्लस प्लस तीन प्लस तीन और फिर अगले में भी क्या हो जाएगा प्लस तीन, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका थर्टीन। ये बिल्कुल इजी है कि इसमें प्लस हो रहा है। लेकिन हाँ दोस्तों यहाँ पर ज़रूरी नहीं कि इस प्रकार से प्लस हो। अब इसमें और किस प्रकार से प्लस हो सकते हैं, जैसे दो का स्क्वायर प्लस हो सकता है, फिर तीन का स्क्वायर, फिर चार का स्क्वायर, फिर पाँच का स्क्वायर, इस प्रकार से भी प्लस वाले क्रम चलते हैं। तो इस प्रकार का जो क्वेश्चन बनेगा वो कैसा बनेगा, जैसे दोस्तों देखो एक, अब इसमें अगर दो का स्क्वायर प्लस करेंगे तो पाँच, अब इसमें हम तीन का स्क्वायर प्लस करेंगे तो चौदह, इसमें हम चार का स्क्वायर प्लस करेंगे तो तीस, इस प्रकार से भी चलता है। फिर इसमें हम पाँच का स्क्वायर प्लस करेंगे तो पचपन, इस प्रकार से भी प्लस वाली जो श्रेणी है वो चलती है दोस्तों। ध्यान रखना प्लस वाला ये मैं इजी बता रहा हूँ, लेकिन जो एग्जाम में आता है वो इस टाइप का आता है, जिसमें या तो वर्ग चलता है या इनका क्यूब भी चल सकता है, यानी इनका घन भी चल सकता है, जैसे दो का घन, फिर तीन का, चार का, इस प्रकार से भी प्लस हो सकते हैं। ये मैं आपके सिर्फ समझाने के लिए इजी वाला क्वेश्चन लिया, बाकी जो एग्जाम में चलता है वो इस प्रकार का चलता है दोस्तों। ध्यान रखें ये चीज़ें दिमाग में हमेशा रहनी चाहिए कि इसमें वर्ग भी चल सकता है कुछ भी। अब जैसे इसको क्वेश्चन को देखो कि आप इसमें देखो प्लस चार, पहले इस प्रकार से आप लिख भी सकते हो अगर आपको नहीं पता है।
प्लस नौ प्लस सोलह। अब आप इतना देखोगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा ये दो का वर्ग है, ये तीन का वर्ग है, ये चार का वर्ग है, तो आप अपने आप क्वेश्चन को हल कर दोगे। ये इजी तरीका है, इससे आप आसानी से हल कर सकते हो क्वेश्चन को। अब इनमें कितना प्लस है, पच्चीस, तो आपको पता चल जाए। अगला में क्या होगा फिर, इनमें मतलब एक एक का बढ़ता जा रहा है, तो अगले में क्या होगा दोस्तों, छः का वर्ग प्लस हो जाएगा, छः का वर्ग छत्तीस इसमें ऐड करके और आंसर आ जाएगा आपका। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। इस प्रकार के क्वेश्चन भी बहुत आए हैं एग्जाम में। मैं छोटा आंकड़ा आपके लिए इसलिए लेता हूँ क्योंकि आपको पहली बार आप मतलब अगर आप शुरुआती तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए छोटा आंकड़ा लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, बिल्कुल अच्छे से। अगर आपको इसकी मतलब बेस समझ में आ जाएगा तो आप बड़े क्वेश्चन भी कर लोगे, इसीलिए मैं छोटे छोटे अंक वाले आपके लिए क्वेश्चन लेकर आता हूँ दोस्तों। देखिए इसमें क्या कर क्या चल रहा है, दो एक चार तीन छः, two one four three six. इस प्रकार के क्वेश्चन में क्या होता है दोस्तों, ध्यान रखना, इसमें दो क्रम चलते हैं, इनमें दो क्रम चलते हैं। दो क्रम कैसे, एक सम का क्रम चलता है, एक विषम का। किस प्रकार से देखो, दो चार छः यानी प्लस दो प्लस दो, ठीक है। एक विषम का एक प्लस दो, फिर तीन प्लस दो करेंगे तो कितने आ जाएंगे यहाँ पर, पाँच। ये एक विषम का क्रम। इसमें अब बड़े क्वेश्चन आते हैं, वो भी चल सकते हैं, छोटे भी चल सकते हैं। जैसे दो, अब इसमें मान लो प्लस दो का स्क्वायर कर दे तो ये छः आ गए। इधर एक मान लो एक चल रहा है, इसमें फिर तीन का स्क्वायर कर दें तो दस आ गया, फिर इसमें चार का, फिर उसमें पाँच का। इस प्रकार से मतलब इसमें डबल क्रम चलते हैं। जैसे एक सम का चल गया, एक विषम का। इसमें एक प्लस माइनस का भी चलता है दोस्तों। प्लस माइनस का कैसे चलता है, जैसे इसमें प्लस माइनस जैसे दस आठ छः, साथ में एक तीन पाँच, यानी ये क्रम वाला बढ़ रहा है और ये क्रम वाला घट रहा है, यानी माइनस दो हो रहा है और इसमें प्लस दो हो रहा है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार आए हैं दोस्तों, ध्यान रखें। इस प्रकार के क्वेश्चनों को आसानी से करें, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं होते हैं, बहुत ही ईजी क्वेश्चन होते हैं। तो इनको अब जब आप एक बार प्रैक्टिस करोगे अपनी नोटबुक में या सीरीज में तो आप ज़रूर प्रैक्टिस करना। और आपको कोई भी इस प्रकार का क्वेश्चन अगर आपके समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख देना दोस्तों। जो नए दोस्त हैं चैनल पे वो ज़रूर जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए जितने भी मेरे दोस्त देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों। अब अगला क्वेश्चन ये भी इजी क्वेश्चन लाया हूँ मैं आपके लिए। अभी तक इजी क्वेश्चन ही बता रहा हूँ एक बार ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इसमें क्या हो रहा है दोस्तों, देखो इस प्रकार का जब क्वेश्चन आता है तो इसमें आपको दिख रहा है कि ये किसी न किसी का वर्ग चल रहा है। ये एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग, पाँच का वर्ग, तो सीधा सा आ जाएगा छः का वर्ग। तो ये तो छः का वर्ग छत्तीस आंसर हो जाएंगे इसके। लेकिन जब क्वेश्चन आपके आएगा एग्जाम में वो इतना इजी नहीं होगा दोस्तों। ये बहुत इजी क्वेश्चन ले रहा हूँ मैं आपके बेस के लिए, क्योंकि अगर आप पहली बार तैयारी कर रहे हो इसलिए। एग्जाम में जो क्वेश्चन होगा वो थोड़ा सा हार्ड होगा। वो क्या होगा दोस्तों, वो या तो जीरो से शुरू कर देगा या बहुत ही बड़ा आंकड़ा देगा, जैसे छः सौ पच क्यूब, अगर वो क्यूब का दे सकता है, घन का दे सकता है, तो इस प्रकार बड़ा आंकड़ा जो होगा उस प्रकार का आंकड़ा जैसे 81 से शुरू कर देगा या, लेकिन वर्ग का जो क्वेश्चन होगा वो इसी टाइप का होगा। इसमें दो प्रकार हो सकते हैं, सम और विषम के वर्ग चल सकते हैं। जैसे एक का वर्ग हो गया, फिर दो का वर्ग चार, फिर वापस तीन का वर्ग जैसे ये, तो उसमें क्या कर सकते हैं, माइनस कर सकते हैं, प्लस कर सकते हैं, दो क्रम इस प्रकार से चला सकते हैं। जैसे इधर अगर मान लो एक आ गया तो इधर तीन का नौ, अब इसमें अब चार है, यहाँ से इसी चार का वर्ग कर सकते हैं, चार का वर्ग सोलह प्लस दो नहीं करके सोलह चार का वर्ग कर सकते हैं, फिर इसमें नौ का वर्ग कर सकते हैं। इस प्रकार से भी क्रम बनते हैं दोस्तों। एक और इसमें जो क्रम चलता है वो क्या होता है, जैसे एक का स्क्वायर प्लस एक, दो का स्क्वायर प्लस दो, तीन का स्क्वायर प्लस तीन, इस प्रकार के क्रम भी चलते हैं। एक और चलता है इसमें, एक का स्क्वायर प्लस एक का क्यूब, दो का स्क्वायर प्लस दो का क्यूब, इस प्रकार से भी क्रम बन सकता है। जो प्लस वाला है ज़रूरी नहीं कि इतना इजी आए, वो क्यूब वाला ये क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं एग्जाम में। तो आपको हर एक मतलब कम से कम वन टू फोर, ज़्यादा नहीं तो कम से कम एक से बीस तक की सभी संख्याओं के आपको वर्ग याद होने चाहिए, कम से कम, ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना कर सकते हो उतना तो याद होने चाहिए। और ज़्यादा से ज़्यादा नहीं तो पच्चीस, चालीस, तीस इनके भी याद हो तो चालीस तक अगर आपको याद हो तो मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट है। और कम से कम बीस तक संख्याओं के क्यूब याद होने चाहिए आपको दोस्तों, तो आपकी एग्ज़ाम की तैयारी बहुत ही शानदार होगी। और SSC GD वाले ज़रूर इस प्रकार के क्वेश्चनों को कभी ना छोड़े। तो ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। अब थोड़ा सा हार्ड वाले जो क्वेश्चन आते हैं, इजी इजी तो थोड़े से हार्ड वाले क्वेश्चन आते हैं एग्जामों में, वो इस प्रकार के आते हैं। इसमें क्या किया हुआ देखिए आप, जो जीरो से शुरू होते हैं थोड़े से टिपिकल क्वेश्चन होते हैं, तो इनमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें क्या किया हुआ है। जैसा कि मैंने ऊपर बताया था उस प्रकार से क्वेश्चन है। अब देखो इसमें बढ़ता क्रम है, तो बढ़ने के दो तीन तरीके बताए, एक तो जोड़ हो सकती है, एक वर्ग से बढ़ सकता है या वर्ग से घट सकता है, इस प्रकार से हो रखा है। अब देखो इसमें क्या हो रखा है दोस्तों, एक का स्क्वायर माइनस एक बराबर जीरो। अगर जीरो से अगर कोई क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है तो उसमें एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, या तो ए का स्क्वायर करके माइनस एक किया है या ए का क्यूब करके माइनस एक किया है। तो ये मेथड आप हमेशा याद रखना ज़िंदगी में, जो क्वेश्चन जीरो से शुरू होता है उसके दो ही रूल फॉलो होते हैं, तो इन चीज़ को हमेशा ध्यान रखना। फिर इसके हिसाब से आगे देखना, तो हम इसके हिसाब से अगला देखते हैं। एक का वर्ग माइनस एक बराबर जीरो, दो का वर्ग माइनस दो, तो कितने आ जाएंगे दोस्तों, दो, तो ये नहीं फॉलो हो रहा है। फिर तीन का वर्ग माइनस तीन छः, तो ये भी छः आ रहे हैं, यानी फॉलो हो रहा है। फिर चार का वर्ग माइनस चार बराबर बारह, तो ये भी फॉलो हो रहा है। और अब लास्ट में क्या हो जाएगा, पाँच का वर्ग माइनस पाँच बराबर बीस, तो ये आपके हो जाएंगे आंसर दोस्तों। तो इन चीज़ों को हमेशा आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैसे मैंने वो डबल वाली सारणी बताई थी, उसी प्रकार का एक क्वेश्चन है। इसमें क्या किया गया दोस्तों, जैसे कि देखिए forty eight twenty four twelve। अब लास्ट में आप अगर दो अंक देखोगे इनको, और अगर आपने डबल वाली सारणी नहीं बनाई तो ये आपसे हल ही नहीं होगा कभी। जैसे आप सोचोगे अड़तालीस छः चौबीस बारह फिर बारह आ गया, तो आपको यहाँ पे कंफ्यूज कर देगा। तो इस प्रकार की क्वेश्चनों में तो इस प्रकार के क्वेश्चनों में कभी कंफ्यूज नहीं होना है। ऐसे अगर क्वेश्चन इस टाइप का दिखे जिसमें डबल अंक या लास्ट में या बीच में या आ रहा है, तो इसका मतलब आप सोच हमेशा ध्यान रखना कि इसमें डबल वाली श्रेणी चल सकती है। डबल वाली श्रेणी कैसे, देखो इसमें क्या हो रहा है दोस्तों, यानी डिवाइडेड बाई दो, फिर डिवाइडेड बाई दो, और इसमें क्या हो रहा है दोस्तों, मल्टीप्लाई दो और मल्टीप्लाई दो, तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर। यानी नीचे वाले एक सारणी में क्या हो रहा है कि डिवाइड कर रहे हैं दो से, और ऊपर वाले में क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई दो से। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को हमेशा ध्यान रखना है जिसमें कॉमन वर्ड आ जाए तो आपको वहाँ फंसना नहीं है, वहाँ hundred and one percent double वाली जो क्रम है, जो डबल चलता है क्रम, वही क्रम होगा। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें और इजीली ऐसे क्वेश्चन को आप कर सकते हो दोस्तों। अब इस प्रकार के क्वेश्चन को आप इजीली कर सकते हो। जैसे देखो क्या कर रखा है इसमें दोस्तों, मैंने बताया था आपको कि दो का वर्ग माइनस दो, फिर तीन का वर्ग माइनस तीन, चार का वर्ग माइनस चार, पाँच का वर्ग माइनस पाँच यानी बीस, और छः का वर्ग छत्तीस माइनस छः तो थर्टी। अब आप ऐसे क्वेश्चनों को दो सेकंड यानी सिर्फ दो सेकंड में कर सकते हो दोस्तों। तो ध्यान रखें इस इन बातों का।